तो फाइनल दोस्तों, आप सभी को जिस वीडियो का इंतजार था, जिस वीडियो के लिए आप सभी को बहुत से कमेंट आते थे, फाइनल वीडियो आ चुके हैं। जस्ट तो फाइनल कक्षा 11वीं का जो फसल उत्पादन विद्या सत्र का आपका जो 26 सितंबर को जो पेपर होने वाला है त्रैमासिक का, उसमें आपको कौन कौन से क्वेश्चन पढ़ के आना उसकी कंप्लीट जानकारी आपको यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो में आज तक बने रहेगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये वीडियो का जो पार्ट 2 वीडियो है, इससे पहले मैं आपको पार्ट 1 वीडियो दे चुका हूँ, जिसमें आपको मैं 5 चैप्टर के जो क्वेश्चन वो कवर करा चुका हूँ। अगर आपने पार्ट 1 वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि उसमें जो 5 चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो मैंने आपको बता दिए है। और इस वीडियो वो बाकी चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपको इस वीडियो में बताए जाएंगे। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पहले आप ये पार्ट 2 वीडियो भी देख सकते हैं, तो अभी इस वीडियो को देख लो और उसके बाद जाकर आप पार्ट 1 वीडियो भी देख सकते हो। पार्ट 1 वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप बस आप पार्ट 1 वीडियो भी जरूर देखिएगा। और अभी यहाँ पर मैं आपको जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उन्हें नोट करना शुरू कीजिएगा। और वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए। यहाँ पर आप सभी के लिए आपका भाई बहुत मेहनत कर रहा है। आपको त्रैमासिक के बाद अर्धवार्षिक, वार्षिक और ट्वेल्थ की भी तैयारी आपको इस चैनल के माध्यम से करवाई जाएगी। तो बस आप चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए, ठीक है। तो ये पार्ट 2 वीडियो एक से, फिर से बता रहा हूँ, ये पार्ट 2 वीडियो, अगर पार्ट 1 वीडियो नहीं देखी है तो इसकी वीडियो के बाद जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन से जो कि यहाँ पर आपको तैयार करना है, क्या है यहाँ पर आप देख सकते हो, रंध्र अवकाश का महत्व बताइए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसे जरूर तैयार कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो रंध्र अवकाश का महत्व क्या है। रंध्र अवकाश के महत्व निम्न प्रकार है। इससे मृदा की जल धारण क्षमता में वृद्धि होती है, ठीक है। मृदा में लाभदायक जीवाणु की संख्या में वृद्धि होती है, जड़ों की वृद्धि हेतु पर्याप्त स्थान मिल जाता है, पौधों की पर्याप्त मात्रा में वायु एवं जल प्राप्त होता है। तो ये चारों विशेषताएं, पांचों विशेषताएं आपको याद करके जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, मृदा संरचना या मृदा विन्यास को परिभाषित कीजिए। तो मृदा कणों की भूमि में सजे रहने के क्रम को मृदा विन्यास कहते हैं। और मृदा गठन से आप क्या समझते हैं? तो मृदा में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के खनिज कणों के साथ सापेक्ष क्या है, सापेक्ष अनुपात को मृदा गठन कहते हैं कहते हैं, ठीक है। कृषि के लिए किस प्रकार का मृदा विन्यास सबसे अच्छा माना जाता है, तो यहाँ पर बताया गया है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, नोट करो फटाफट। आप इन क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेते जाइए। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, मृदा मृदा क्या है, मृदा अवकाश किसे कहते हैं, क्या है, मृदा अवकाश नहीं है, रंध्र अवकाश किसे कहते हैं, सॉरी, ठीक है, रंध्र अवकाश किसे कहते हैं। तो मृदा संरचना में मृदा कणों के बीच उपस्थित रिक्त स्थान को रंध्र अवकाश कहते हैं। अभी मैंने इसको महत्व बताए थे। और यहाँ पर क्या पूछा है, रंध्र अवकाश पर प्रभाव डालने वाले कारक कौन कौन से, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मृदा गठन, मृदा कणों की प्रकृति, मृदा विन्यास तथा मृदा में जीवांश की मात्रा, ठीक है, नोट करो। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, मृदा पीएच के अनुसार कौन सी मृदा कृषि के लिए उत्तम रहती है, मृदा उर्वरता को परिभाषित कीजिए, मृदा कणों का आकार अनुसार मिट्टी का वर्गीकरण करना है। तो यहाँ पर वर्गीकरण बताया गया है मोटी रेत, बारीक रेत, सिल्ट या गाद, चिकनी या मिट्टी, तो आप इसे नोट कर लो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर मृदा जल को परिभाषित कीजिए, ये वाला क्वेश्चन तैयार करना है। मृदा की जल क्षारण क्षमता उसके किस गुण पर निर्भर करती है ये बताना है। फिर यहाँ पर मृदा पीएच के अनुसार ये तो मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है, नोट करो। उसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्या अम्लीय एवं क्षारीय मृदा में आपको अंतर याद करना है। तो यहाँ पर एक ध्यान से मैं आपको यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ। अगर आप इस क्वेश्चन को अच्छे से याद करते हो, अगर आप अम्लीय एवं क्षारीय मृदा में अंतर याद करते हो तो इस क्वेश्चन के से आपके दो फायदे होने वाले, दो क्या बहुत सारे फायदे हो जाएंगे। अगर आपको आगे जाके मान लीजिए आपके पेपर में पूछे कि ये ना पूछे अम्लीय एवं क्षारीय मृदा में अंतर ना पूछे और आपको पूछे अम्लीय मृदा की विशेषताएं लिखिए, बताइए, क्षारीय मृदा की विशेषताएं लिखिए, तो ये आप अगर ये याद कर लोगे तो आप विशेषता भी आराम से लिख सकते हो। जैसे कि अगर मान लीजिए आपको अम्लीय मृदा की सिर्फ विशेषताएं पूछे तो आप ये लिख सकते हो इनका पीएच मान सात से कम होता है, इस प्रकार की मृदा नम तथा अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पाई जाती है, इस मृदा में हाइड्रोजन आयन की अधिकता पाई जाती है। तो अगर आप इस क्वेश्चन के अभी यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन याद करते हो, अम्लीय क्षारीय मृदा में अंतर याद करते हो, और अगर आपके पेपर में विशेषताएं पूछे, अंतर पूछेगा तो बहुत बड़ी बात, बहुत बढ़िया बात है, आप इसे लिख सकते हो। अगर विशेषताएं लिखे तो आपको घबराना नहीं, बस आपको यही लिखना है। अब अंतर किस आधार पर बता सकते हो आप किसी चीज़ में, उनकी विशेषताओं के आधार पर ही तो अंतर बताओगे, तो ये उनकी विशेषता ही है, ठीक है, याद रखिएगा। पीएच मान सात से कम होता है किसका, अम्लीय का, और क्षारीय में पीएच मान अधिक होता है सात से, और जो सात होता है वो जल का होता है, उदासीन, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, लवणीय मृदा क्षारीय मृदा, ये वाला क्वेश्चन भी उसी प्रकार है, विशेषताओं के आधार पर ही वर्गीकरण अंतर ज्ञात किया जाता है, ठीक है, उसे आप यहाँ पर नोट कर सकते हो, ठीक है, नोट करो। उसके बाद आपको यहाँ पर अम्लीय मृदा बनने के कारणों का वर्गीकरण बताना है। तो यहाँ अम्लीय मृदा बनने के कारण कौन कौन से आप यहाँ पर देख सकते हो। पहला है जैविक पदार्थों का विघटन, दूसरा है मूल चट्टानों की प्रकृति, तीसरा अम्लीय उर्वरकों का प्रयोग, ठीक है, नोट करो। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन तैयार करना है, क्षारीय मृदाओं के मृदा एवं पौधों पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो यहाँ पर इसकी कंप्लीट जानकारी दी गई, आप यहाँ पर नोट कर सकते हो, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और वीडियो लाइक ही नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अम्लीय मृदाओं को सुधारने की विधि कौन कौन सी है, तो यहाँ पर बताया गया है। पहला है मृदा में चूने के प्रयोग द्वारा, दूसरा क्षारीय उर्वरकों का प्रयोग, उचित जल निकास की व्यवस्था करना, अम्ल रोधी फसलों को उगाकर, तो आप इसे नोट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद चूने के प्रयोग से भूमि तथा पौधों पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो यहाँ पर बताया गया है, अच्छे से बताया गया है, आप यहाँ पर नोट कर सकते हो, ठीक है।
भूमि पर क्या प्रभाव पड़ता है वो भी बताया गया है, और पौधे पर क्या प्रभाव पड़ता है ये भी बताया गया है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर मृदा क्षरण क्या है, मृदा क्षरण के प्रमुख दो कारण बताइए। तो यहाँ मृदा क्षरण क्या है, किसी बाह्य शक्ति जैसे जल, वायु एवं जीव जंतुओं द्वारा मृदा कणों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरित होता है, मृदा क्षरण कहलाता है। ये विशेषता है, अगर इसके जो कारक है तो जलवायु है, उसके बाद मृदा ढाल, वनस्पति, वर्षा, जलीय कटाव को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से, तो यहाँ पर बताए गए, आप इसे नोट करो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या तैयार करना है, जल क्या जल क्षरण से होने वाली चार हानियाँ कौन कौन सी है, तो यहाँ पर मैं आपको छह हानि बता रहा हूँ, उसमें से आपको चार तैयार करना है, ठीक है। उसके बाद मृदा संरक्षण किसे कहते हैं, तो मृदा संरक्षण के तीन उपाय लिखिए, दो कारण लिखिए, तो सभी यहाँ पर बताया गया है। एक अगर ये क्वेश्चन याद करोगे तो ये सभी क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद मृदा क्षरण कितने प्रकार का होता है, वायु मृदा क्षरण की कौन कौन सी क्रियाएं होती है, तो आप इन चारों क्वेश्चनों को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर भू परिष्करण क्या है, भू परिष्करण के प्रकार याद करना है। तो भू परिष्करण फसलों के सफल का सफल उत्पादन के लिए खेती को तैयार से लेकर फसल के तैयार होने तक भूमि में जो भी क्रिया की जाती है भू परिष्करण कहलाती है। ये दो प्रकार का होता है, प्राथमिक भू परिष्करण और द्वितीयक। तो प्राथमिक को यहाँ पर बताया गया है और द्वितीयक आप यहाँ पर देख सकते हो, नोट करो, ठीक है। उसके बाद भू परिष्करण की क्या उद्देश्य है, तो यहाँ पर बता रहा हूँ, आप नोट करो, पहला नोट कर लो। उसके बाद आप यहाँ पर बाकी के भी नोट कर सकते हो, तो फटाफट इन क्वेश्चन को नोट कर लो, ठीक है। उसके बाद न्यूनतम भू परिष्करण के लाभ बताना है, तो आप इसे नोट करो, जैसे कि भूमि को खेती के लिए तैयार करने में कम समय लगता है, नोट करो। उसके बाद आपको यहाँ पर भू परिष्करण का महत्व बताना, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद आपको देसी हल क्या है, इसके गुण की विशेषताएं बतानी, तो आप इसे नोट करो, ठीक है। नोट करते जाओ, मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन बता रहा हूँ। उसके बाद देसी हल के कोई चार अवगुण बताना, अभी मैंने गुण बताए थे, अब अवगुण देख लो। उसके बाद हेरो के प्रमुख कार्य बताना है, हेरो के क्या कार्य है, विभिन्न प्रकार के हेरो के नाम लिखे, तो कार्य तो बता दिए। अब इनके प्रकार की खूंटीदार हेरो, लीवर हेरो, तिकनिया हेरो, कम क्या कमानी कमानीदार हेरो, तो नोट करो। कृषि यंत्रों के चार प्रमुख वांछित गुण लिखे, तो यहाँ पर नोट कर लो, ठीक है। उसके बाद थ्रेसर चलाते समय ध्यान रखने वाली सावधानी, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद कीजिएगा। उसके बाद देसी हल और मिट्टी पलटने वाले हल में प्रमुख अंतर, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कीजिए, ठीक है। उसके बाद हेरो तथा कल्टीवेटर में प्रमुख अंतर, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चार नंबर का है, नोट करो, ठीक है। यहाँ पर कितने तीन अंतर है, फिर यहाँ पर चार अंतर, पाँच, ठीक है। कल्टीवेटर क्या होता है, कल्टीवेटर के चार कार्य, तो यहाँ पर दो कार्य याद करोगे भी तो अच्छी बात है। सिंचाई के लिए पानी को विभिन्न स्रोत के नाम लिखिए, आप नोट कर लो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सिंचाई का महत्व याद कर लो।
उसके बाद जल मांग क्या है, इसको प्रभावित करने वाले चार कारक लिखे, ये याद कर लो, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि ये पार्ट टू वीडियो, इससे पहले मैं आपको पार्ट वन वीडियो दे चुका हूँ, जिसमें मैंने आपको पांच चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो पहले बता चुका हूँ। अब बाकी चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिए। अब इस प्रकार अगर आप इन दोनों वीडियो को देख लेते हो, अगर आपने पार्ट वन भी देख लिया होगा और पार्ट टू भी अगर दोनों वीडियो देखी होगी तो आपकी जो दो नंबर के क्वेश्चन है, तीन नंबर के क्वेश्चन और चार नंबर के क्वेश्चन वो पूरी तरह से कवर हो चुके हैं। अगर आपने पार्ट वन वीडियो नहीं देखी तो जरूर जाकर देखिएगा, उस वीडियो की लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप इन दोनों वीडियो को देख लेते हो तो आपके दो अंक, तीन अंक और चार अंक के क्वेश्चन पूरी तरह से कवर हो जाएंगे। अब आपकी जो ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चन है उनकी तैयारी तैयारी मैं तो करवाऊंगा, लेकिन आपको स्वयं भी फटाफट तैयारी कर लेना है। आपको यहाँ पर एक से लेकर आपके जो दस चैप्टर तक के जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन वो आपको फटाफट पढ़ लेना है। आपके पास परीक्षा अध्ययन होगी, पुस्तक होगी, गाइड होगी, तो आपके पास किसी भी प्रकार के आपके नोट्स हैं तो उसमें से आप ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आप पढ़ लीजिएगा। ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए वीडियो आएगी, लेकिन वो वीडियो लेट हो सकती है या यहाँ पर उसे आने में टाइम लग सकता है, तो आप अपनी तैयार तरफ से तैयारी कर लीजिएगा, ठीक है। तो ओटी वाली वीडियो भी आएगी, उस वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा। और अगर आपने पार्ट वन वीडियो नहीं देखी तो जरूर देख लीजिएगा। तो अभी तक अभी के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिएगा। तो मिलते हैं वीडियो में, जय हिंद।